इस वीडियो में देखेंगे कितना इन्वेस्ट करना चाहिए, कहां कहां इन्वेस्ट करना चाहिए, कितने शेयर या परसेंटेज में इन्वेस्ट करना चाहिए, एंड अगर आप वहां इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कौन कौन से ऑप्शंस हैं जिसको आप कंसिडर कर सकते हैं from a product perspective. Excel Excel कहते हैं। इस शीट में जो भी ग्रीन सेल्स हैं उसको आप चेंज कर सकते हैं, तो हम <clears throat> sheet के अनुसार इसको बदलते रहेंगे। हम स्टार्ट करेंगे दस हजार रुपए की सैलरी के साथ। इस सैलरी में आप नेचुरली सारी चीजें कर पाना मुश्किल होता है, लेकिन अगर आपको अपनी इन्वेस्टिंग जर्नी वाकई में सही हिसाब से शुरू करनी पड़ेगी तो मैं रेकमेंड करूंगा कि कम से कम बीस परसेंट अपनी सैलरी का आपको इन्वेस्ट करना शुरू करना चाहिए। अब वो कहाँ करना चाहिए वो मैं बताऊंगा वीडियो में, लेकिन हम अज्यूम करते हैं कि बीस परसेंट आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब महीने के दो हजार रुपए आप इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं। ये नंबर कुछ भी हो सकता है, ये दस भी हो सकता है, ये तीस भी हो सकता है। It depends on कि आपकी ज़रूरतें कितनी हैं, आपकी इच्छाएं कितनी हैं, एंड इस दस हजार रुपये में आप क्या क्या कर सकते हैं और करना चाहते हैं। हम ट्वेंटी परसेंट शुरू करेंगे, जो मेरे हिसाब से मिनिमम होना चाहिए। नाउ ये हैं सारे options for you to invest. बहुत सारे और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन ये ट्रेडिशनली स्टैंडर्ड ऑप्शंस होते हैं। सबसे पहले एफ डी, एंड एफ डी पे अगर लास्ट दस साल का हम एवरेज रिटर्न देखेंगे, which does not indicate कि आगे जाके भी वही होगा, लेकिन अगर हम पास्ट को कोई पैरामीटर से मेजर करने शुरू करेंगे तो एफ डी हमें ऑन एन एवरेज छह परसेंट साल का रिटर्न देती है। तो हमें लगता है ये तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि हमने सौ रुपए डाले, अगले साल वो एक सौ छह रुपए हो गए। लेकिन एक चीज बहुत जरूरी है दोस्तों, एंड वो है इन्फ्लेशन। अगर चीजों की कीमत आपके रेट ऑफ रिटर्न से ज्यादा तेजी से बढ़ रही है, तो अगर आपके पैसे बढ़ भी रहे हैं, उनकी वाकई में कीमत या औकात कम हो रही है। इन अदर वर्ड्स, अगर इन्फ्लेशन छह परसेंट है तो जो चीज आज सौ रुपए की थी वो कल एक सौ छह रुपए की हो चुकी है। तो आपके पैसे तो एक सौ छह रुपए से बढ़ चुके हैं, लेकिन चीजों की कीमत भी एक सौ छह रुपए हो चुकी है। That means आपके पैसे की औकात वहीं की वहीं रही, वो बढ़ी नहीं। And that is very important for you to understand. तो एफ डी में आप पैसा डाल सकते हैं, देखते हैं कितने से क्या होगा। फिर रियल एस्टेट। अब रियल एस्टेट में दस हजार रुपए में आप क्या ही पैसा डालेंगे, लेकिन उसमें भी एक तरीका है इन्वेस्ट करने का, and it's called R E I Ts, real estate investment trust. ये रियल एस्टेट कंपनियों के काइंड ऑफ स्टॉक्स होते हैं जो कि आप बाकायदा स्टॉक मार्केट में खरीद सकते हैं। एंड these are projects जिनको वो रेंट पे डालते हैं और उस रेंटल इनकम को वो रीडिस्ट्रीब्यूट करते हैं to whosoever owns these R E I Ts. तो अगर आप एक आर ई I T खरीदेंगे जो कि चार सौ पांच सौ रुपए का भी आप खरीद सकते हैं, you will essentially participate in the rental of the real estate companies projects. फिर आता है कॉर्पोरेट बॉन्ड्स। कॉर्पोरेट बॉन्ड्स क्या होते हैं? कंपनियों को जब पैसे चाहिए होते हैं फैक्ट्री खरीद करने के लिए, कोई एसेट खरीद करने खरीद खरीदने के लिए, कोई नया प्रोडक्ट लाइन स्टार्ट करने के लिए, कुछ भी और हो, तो वो बैंक से लोन लेते हैं और वो हमारे जैसे लोगों से भी लोन लेते हैं। इन लोन्स को बोलते हैं कॉर्पोरेट बॉन्ड्स। तो हम अपने पैसे से एक कंपनी को कर्ज या उधार दे रहे हैं और उसके चलते वो हमारे पैसे तो लौटाएंगे ही, लेकिन उसके ऊपर एक इंटरेस्ट भी देंगे जो ऑन एन एवरेज साढ़े सात परसेंट साल का होता है। Then comes E P F, employee provident fund, which is around eight point three eight percent. तो अगर आप एक एम्प्लॉय हैं तो आप अपने पूरे के पूरे पैसे ई पी एफ या एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में डाल सकते हैं। It will give you a fixed rate of return of eight point three eight percent, जो कि बहुत ही अच्छा है। बिल्कुल भी रिस्क नहीं है, इन the sense कि वो गवर्नमेंट बैक्ड है तो रिस्क बहुत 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 कम है अगर है भी, and it is as I said fixed, कोई उतार चढ़ाव नहीं है, तो दिल की धड़कनें सही रहती हैं। लेकिन सारे लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते क्योंकि हर एक इंसान कॉर्पोरेट एम्प्लॉय नहीं होता है। गोल्ड पिछले दस सालों में बहुत अच्छे से चला है, ten point four one percent on an average return दिया है। तो you can invest in gold. Gold में इन्वेस्ट करने के लिए गोल्ड ज्वेलरी नहीं खरीदेंगे क्योंकि उसमें मेकिंग चार्ज, वो जी एस टी वगैरह देने में ही सारे पैसे निकल जाएंगे। You will buy digital gold, preferably S G B यानी कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स। ये गवर्नमेंट बॉन्ड्स होते हैं जो कि गोल्ड में इशू होते हैं and you get the appreciation of the gold plus उसके ऊपर ढाई परसेंट और। And then here are three stock market investments. ये रिलेटिवली सेफ है क्योंकि आप स्टॉक्स नहीं खरीद रहे हैं, आप एक इंडेक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, which means a portfolio और अ ग्रुप ऑफ कंपनीज जो कि स्टॉक मार्केट ने ऑलरेडी प्री डिसाइड करी हुई है। तीन इंडेक्स होते हैं। निफ्टी फिफ्टी का एक इंडेक्स होता है जो भारत की टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं on the national stock exchange, उसमें आप इन्वेस्ट करेंगे। मिड कैप हंड्रेड, सो भारत की जो मिडिल साइज कंपनीज हैं उसके टॉप हंड्रेड कंपनीज में इन्वेस्ट करेंगे। And small cap two fifty, मतलब भारत की जो स्मॉल साइज कंपनीज है उसकी टॉप टू फिफ्टी कंपनीज में इन्वेस्ट करेंगे। When you invest in an index fund, it usually is very cheap and it gives you stable, consistent returns over a long period of time. And ये उसके ऑन एन एवरेज returns रहे हैं over the last ten years. अब देखते हैं कि यही दो हज़ार रुपए जब आप इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं एंड इन इन चीजों में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या होता है। Let's assume कि आप रिस्क लेना ही नहीं चाहते एंड आप पूरे का पूरा हंड्रेड परसेंट अपना पैसा एफ डी में डाल देते हैं। तो पूरे के पूरे दो हज़ार रुपए आपने एफ डी में डाल दिए। आप ये भी करते हैं कि हर साल अपने इन्वेस्टमेंट को दस परसेंट से बढ़ाते हैं, मतलब इस साल आपने हर महीने दो हज़ार रुपए डाले, अगले साल से आप दो हजार दो सौ रुपए डालेंगे and you will keep increasing this as you move along. हम ये भी अज्यूम करेंगे कि इन्फ्लेशन पांच परसेंट पे होगा। ये नंबर्स कंप्लीटली वेरिएबल हैं, पांच परसेंट को तो चेंज मत करिएगा क्योंकि पांच ही रहेगा, लेकिन इसको आप जीरो भी कर सकते हैं अगर आप नहीं बढ़ाना चाहते, या बीस भी कर सकते हैं अगर आप बहुत ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं। मैं बोलता हूं कि दस तो मान के चलिए। Now let's see कि कुछ सालों बाद और बहुत सालों बाद आपकी पोजीशन क्या होगी। दस साल बाद आपकी जो ये दस हजार रुपए की सैलरी है वो करीब करीब मोटा तेईस हजार रुपए हो चुकी होगी। This is assuming the natural growth of salary in India. आप महीने के चार हजार सात सौ सोलह रुपए इन्वेस्ट कर रहे होंगे एंड आपके पास मोटा मोटा पांच लाख रुपए बैंक में होंगे, जिनकी हैसियत एट that time, क्योंकि इन्फ्लेशन दोस्तों है, will be तीन लाख रुपए। पंद्रह साल बाद आपकी सैलरी करीब सैंतीस हजार रुपए होगी, आप करीब साढ़े पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर रहे होंगे, आपके पास ग्यारह लाख रुपए बैंक में होंगे, लेकिन उनकी हैसियत सिर्फ पांच लाख ही होगी क्योंकि इन्फ्लेशन उस वैल्यू को घटा चुका होगा। तीस साल बाद आपकी सैलरी करीब एक लाख साठ हजार रुपए होगी। आपको ऐसा लगेगा यार ये तो नहीं होने वाला कि नहीं, तीस साल एक बहुत लंबा टाइम होता है, वो दस हजार रुपए की आपकी सैलरी बढ़ेगी। मेरी बात मानिए, आप इकतीस हजार रुपए हर महीने इन्वेस्ट कर रहे होंगे और आपके बैंक में उस समय पचहत्तर लाख रुपए होंगे, लेकिन उसकी हैसियत सिर्फ सत्रह लाख ही होगी। एंड आप तीस से पैंतीस साल के बीच में एक करोड़ रुपए अपने बैंक में देखेंगे, लेकिन उनकी अहमियत या औकात हमेशा कम ही होगी। ये होगी असलियत अगर आप पूरे का पूरा पैसा एफ डी में डालते हैं। अब आप बोलते हैं कि यार एफ डी में नहीं डालते हैं, ऐसा करते हैं आ, सोने में डाल देते हैं, क्योंकि मम्मी पापा बोलते हैं सोना। Now let's see, same आपकी सैलरी और इन्वेस्टमेंट तो रहेगी, लेकिन दस साल बाद आपके बैंक में होंगे छह लाख रुपए, औकात होगी चार लाख। बीस साल बाद आपके बैंक में होंगे तैंतीस लाख रुपए, औकात होगी तेरह लाख। तीस साल बाद आपके पास होंगे एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए, लेकिन उसकी अहमियत होगी सिर्फ इकतीस लाख। ओके, ठीक ठाक है। Let's see what happens अगर आप इक्विटी में डालते हैं। इक्विटी में भी आप बोलते हैं यार ज्यादा रिस्क नहीं लेंगे, हम दो हज़ार चौबीस की जो स्ट्रैटेजी अपना रहे हैं उसको अच्छे से निभाएंगे, तो सारा का सारा पैसा टॉप फिफ्टी कंपनीज में ही डालते हैं। अब you will see कि गोल्ड और निफ्टी फिफ्टी में ज्यादा अंतर है नहीं, तो नेचुरली आपके आउटकम में भी ज्यादा अंतर आएगा नहीं। तो दस साल बाद वही छह लाख रुपए होंगे, बीस साल बाद वही चौंतीस लाख होंगे, तीस साल बाद एक लाख छत्तीस हजार के एक लाख चालीस हजार के करीब हो चुके होंगे। So not a big difference. But if you would say यार सारा पैसा ना स्मॉल कैप में डालते हैं, अट्ठारह परसेंट है, देखते हैं क्या होता है। Then things change a lot. दस साल में आपके पास नौ लाख हैं तो ज्यादा बड़ा जंप नहीं, लेकिन बीस साल में देखिए अस्सी लाख रुपए हैं जिसकी औकात तीस लाख रुपए है। तीस साल में पांच लाख पैंतालीस हजार रुपए जिसकी औकात करीब सवा करोड़ रुपए होगी। This is a huge difference दोस्तों। सवा करोड़ रुपए की औकात पांच लाख चौवालीस पांच करोड़ चौवालीस लाख रुपए बैंक में in just thirty years if you invest all your money in small cap. अब क्या ये करना चाहिए? नहीं। क्यों? क्योंकि स्मॉल कैप बाय डिजाइन बहुत रिस्की है, वो बहुत उतार चढ़ाव से जाता है and you may not want to take all of that risk when you are with such a low salary. तो third part of the video पे आते हैं कि आपको कितना इन सब में इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप अपने ट्वेंटीज में हैं तो आप दस परसेंट के करीब करीब fixed rate of return assets में डालेंगे। तो मैं ई पी एफ मान के चलता हूं, वो गोल्ड भी हो सकता है, वो कॉर्पोरेट बॉन्ड भी हो सकता है, वो एफ डी भी हो सकती है। My preference will be अगर आप ई पी एफ कर सकते हैं तो प्लीज ई पी एफ करिएगा। एंड फिर बाकी का सारा पैसा हम स्टॉक मार्केट में डालेंगे। We will put about forty percent in Nifty fifty and twenty five twenty five in mid cap and small cap. ये हम क्यों कर रहे हैं, हम इतना रिस्क क्यों ले रहे हैं? क्योंकि हम अपने ट्वेंटीज में हैं, तो हमारे पास वक्त है। एंड अगर खुदा ना खास्ता मार्केट डाउन चली जाती है तो हमारे पास वक्त है उससे उभरने का। And that is why we will make this stand. तेरह परसेंट के करीब हमारा रेट ऑफ रिटर्न होगा एंड इसके चलते दस साल के अंदर सात लाख रुपए, बीस साल के अंदर पचास लाख रुपए एंड तीस साल के अंदर दो लाख पैंसठ हजार रुपए हमारे पास बैंक में होंगे, which is fairly good. अगर आप और थोड़ा ज्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो ये थर्टी कर सकते हैं एंड इसको थर्टी फाइव कर सकते हैं, which will then give you thirteen point nine percent and उसके चलते तीस साल के अंदर आपके पास तीन करोड़ रुपए होंगे बैंक में, which is fantastic. अगर आप अपने थर्टीज में हैं तो थोड़ी जिम्मेदारियां बढ़ चुकी हैं, शायद परिवार आ चुका है, माँ बाप थोड़े बूढ़े हो रहे हैं, तो you can't take as much risk as you could in your twenties. तो फिक्स रेट ऑफ रिटर्न को हम करीब बीस परसेंट करेंगे एंड निफ्टी फिफ्टी को हम फोर्टी परसेंट करेंगे। हम इसको पच्चीस ही रखेंगे एंड इसको हम पंद्रह कर देंगे। तो you get twenty percent fix rate of return assets, चालीस परसेंट निफ्टी फिफ्टी, पच्चीस परसेंट मिड कैप एंड पंद्रह परसेंट स्मॉल कैप। बारह पॉइंट वन एट परसेंट का एवरेज रिटर्न पास्ट को देख के, फ्यूचर में क्या होगा कौन जाने। दस साल में सात लाख रुपए, बीस साल में चौवालीस लाख रुपए, तीस साल में दो करोड़ बाईस लाख रुपए। Not bad at all.
इतना कम रिस्क लेने के लिए, मतलब रिलेटिवली कम। अगर आप अपने फोर्टीज एंड बियॉन्ड में हैं तो फिर तो आप जेन्युइनली ज्यादा रिस्क नहीं ले सकते, एंड it is possible कि आपकी भी तनख्वाह ज्यादा नहीं है, so you have to start small and yet you are in your forties, तो आपको इन्वेस्ट तो करना ही है। Now you may not be able to invest for all of those thirty years क्योंकि आपकी अर्निंग इनकम ही शायद साठ साल तक होगी, but still you have to be careful with your money. तो तीस परसेंट कम से कम fixed rate of return assets में, you will put fifty percent कम से कम इन निफ्टी फिफ्टी। आप पंद्रह परसेंट से ज्यादा मिड कैप में नहीं डालेंगे एंड स्मॉल कैप में सिर्फ पांच परसेंट, क्योंकि आप इतना रिस्क नहीं ले सकते। On an average ten point eight four percent का रिटर्न आएगा। तो दस साल के अंदर आपके पास छह लाख रुपए होंगे, बीस साल के अंदर आपके पास सैंतीस लाख रुपए होंगे, एंड तीस साल के अंदर अगर आप चल पाए तो एक करोड़ पैंसठ लाख के करीब। And that is how you will plan yourself. Which brings us to the last segment कि क्या खरीदना चाहिए। अब उसके लिए ये तो सब स्टैंडर्ड है, एफ डी पता है, रियल एस्टेट ये सब वगैरह। हम इन तीन स्टॉक मार्केट्स के बारे में बात करते हैं कि कौन से म्यूचुअल फंड है जो ये रेट ऑफ रिटर्न दे सकते हैं। उसके लिए हम कॉइन यूज करेंगे। ये एक पेड प्रमोटेड पोस्ट नहीं है, कॉइन मैं पर्सनली यूज करता हूं, तो that is why I recommended to everyone as well. Coin Zerodha का प्रोडक्ट है एंड उसमें अगर आप सर्च करेंगे you will find, तो आप जाएंगे निफ्टी, तो you will see Nifty fifty के ये सारे index fund. So this is for example the U T I Nifty index fund. ये रिकमेंडेशन नहीं है, प्लीज अपना होमवर्क करके ही चूज करिएगा। And you will see over five years it is given a rate of return of fifteen point nine percent, जो कि इस रेट ऑफ रिटर्न से काफी ज्यादा है, बट that because ये म्यूचुअल फंड परफॉर्म किया है, शायद जो आपने चूज किया है वो नहीं परफॉर्म किया हो एंड सो ऑन। इसका एग्जिट लोड जो है वो जीरो है, मतलब इस फंड से निकलने के लिए आपको कोई भी खर्चा नहीं देना पड़ता, और एक्सपेंस रेशियो जो है, which means to participate in the fund आपको कितना खर्चा करना पड़ता है, that is point two one percent only, which means अगर आप सौ रुपए खर्च करेंगे तो ninety nine point seven nine rupees invest होंगे, बाकी इक्कीस पैसे जो हैं वो फंड अपने खर्चे चलाने के लिए यूज करेगा। That is how it is done. तो आप इसका एक एस I P कर सकते हैं और कोई भी और निफ्टी फिफ्टी वाले हैं। For mid cap, this is the Axis mid cap fund. इसमें अगर आप देखना चाहते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट सिर्फ सौ रुपए ही है, एग्जिट लोड एक परसेंट है, हाँ, but if you see it, it is if switched within twelve months, जो कि हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो बारह महीने के अंदर अंदर अगर आपने बेच दिया तो आपको एक परसेंट पेनल्टी देनी पड़ेगी, लेकिन अगर आपने बारह महीने के बाद भेजा है तो कोई पेनल्टी नहीं है। And expense ratio is point five four percent. इसका अगर आप कैगर या रेट ऑफ रिटर्न देखेंगे पांच साल का, twenty one point three eight percent, जो कि इस नंबर से कई ज्यादा है। And of course you will benefit from this mutual fund अगर आपने ये पिक किया होता लास्ट पांच सालों में, बट किसको पता था। तो this is the mid cap. And then अगर स्मॉल कैप करेंगे तो Nippon India small cap fund, that is Exit load one percent, expense ratio point six seven percent and C A G R unbelievable of twenty nine point nine six percent. अब ये डाल के देखते हैं and let's see what happens. So fifteen point nine percent अगर ये है, right? So this is fifteen point nine percent and ये डालते हैं तो twenty one point three eight, twenty one point three eight percent and ये डालते हैं तो twenty nine point nine six, right? Things change considerably. तो फोर्टीज़ के रेशियो को भी अगर आप देखेंगे, जहां आपने thirty percent fix rate of return में इन्वेस्ट किया है, फिफ्टीन, फिर फिफ्टी, फिफ्टीन और फाइव रेशियो में किया है, दस साल के अंदर आपके पास आठ लाख, बीस साल के अंदर आपके पास करीब अस्सी लाख एंड तीस साल के अंदर आपके पास साढ़े सात करोड़ पचहत्तर लाख रुपए हैं। If you do thirties वाला, which was I think forty and then twenty-five and then ten. Was that this? हाँ यही था ना, I think यही था। You are at sixteen point three eight percent, which means दस साल के अंदर नौ लाख, बीस साल के अंदर एक करोड़, बीस साल के अंदर ही एक करोड़ एंड तीस साल के अंदर बारह करोड़ चालीस लाख रुपए। बारह करोड़ चालीस लाख रुपए, जिनकी औकात दो करोड़ नब्बे लाख रुपए होगी। एंड अगर आप अपने ट्वेंटीज में हैं तो जो मैंने बोला था, यहाँ दस करेंगे, इसको चालीस ही रखेंगे एंड इसको हम कर देंगे पच्चीस, इसको भी करेंगे पच्चीस। Twenty percent rate of return obnoxiously high है, ये असली ज़िंदगी में नहीं होगा, लंबे टाइम तक तो नहीं होगा, लेकिन अगर देखना चाहें तो खाली पुलाव बनाने में क्या है, दस साल के अंदर ग्यारह लाख, बीस साल के अंदर एक करोड़ साठ लाख रुपए एंड तीस साल में चौबीस करोड़ रुपए, जिसकी औकात होगी पांच करोड़ पैंसठ लाख रुपए। इससे आपको दो चीजें पता चलती है। नंबर एक, long term investing has a completely different result. अगर आप अपने ट्वेंटीज में हैं तो आप देखिए सिर्फ तीस साल के अंदर, सिर्फ तीस साल के अंदर आपके पास चौबीस करोड़ रुपए होंगे। आपकी उस समय पे तनख्वाह एक लाख साठ हजार होगी, तो ऐसा नहीं है कि आप करोड़ों में पैसा कमा रहे हैं। एंड आप महीने के इकतीस हजार रुपए इन्वेस्ट कर रहे होंगे, तो ऐसा नहीं है कि आप करोड़ों इन्वेस्ट कर रहे होंगे। And yet you would have twenty four crore in your bank, जिसकी औकात पांच करोड़ पैंसठ लाख रुपए होगी। एंड नंबर टू is, जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है आपके रिस्क लेने की क्षमता कम होती है, बट आपके पैसे कमाने की क्षमता कम नहीं होती। सो प्लीज don't assume कि क्योंकि आप बुजुर्ग हो चुके हैं, तीस साल चालीस साल के हो चुके हैं, तो आपके इन्वेस्टिंग का टाइम खत्म हो चुका है। नहीं, whatever age you have, you can start today. And दो हज़ार चौबीस मेरी कामना है आपके लिए वो साल रहे। With that, Ankur Warikoo signing off.
मेरी नई book Make Epic Money is now available for pre order. ये एक ऐसी किताब है जिसमें मैंने पैसे के बारे में वो हर एक चीज सिखाने की कोशिश, बताने की कोशिश करी है जो काश मुझे किसी ने बताई होती जब मैं अपनी ट्वेंटीज में था। एक बहुत ऑनेस्ट, बहुत सिंपल और बहुत जरूरी बुक। ऑर्डर करिए अमेज़न पर।